इंटरनेट का एक्सेस सभी लोगों के पास है। आज के टाइम में डेटा काफ़ी चीप हो गया है, हर एक बंदा इंटरनेट यूज़ कर पा रहा है। तो जो बंदा india में रह के, india के छोटे से गांव में पढ़ के भी जो web3 के बारे में सीख सकता है, डेवलपमेंट सीख सकता है, इन्वेस्टिंग कर सकता है, जो भी web3 के बारे में उसको नॉलेज लेना है, crypto को समझना है, वो समझ सकता है और उतना ही समझ सकता है जितना यूएस की सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी स्टैनफोर्ड में अगर कोई बंदा पढ़ रहा है तो उसी लेवल का नॉलेज वो बंदा गांव में बैठे बैठे भी ले सकता है। बट बात यहाँ पे ये है कि गवर्नमेंट का स्टांस जो है रिसेंटली काफ़ी सही नहीं है और वो लगातार नेगेटिव स्टांस पे चल रहा है। तो यहाँ पे ये डिपेंड करता है कि आपको गवर्नमेंट के हिसाब से चलना है या फिर अपना करियर खुद बनाना है। पहली बात तो वही हो गई, क्योंकि कई बार क्या होता है कि आ, कई टैलेंटेड लोग मैं जानता हूँ जो ऐसा खुद को you know रोकते हैं कि अरे जब तक लीगल क्लियरिटी नहीं आएगी और जब तक you know पूरा regulations नहीं बनेगा तब तक हम web3 में कुछ नहीं करेंगे, ना करियर Opportunity फाइंड आउट करेंगे या फिर you know ना इन्वेस्टमेंट करेंगे। कई ऐसे लोग हैं जो लाइक उनकी जॉब ऑफर भी उनके पास आते हैं तो उनके पेरेंट्स उनको मना कर देते हैं कि नहीं web3 में जॉब नहीं करने का, crypto में जॉब नहीं करने का। तो इसकी वजह से क्या ना एक थोड़ा सा अल्टीमेटली खुद की ग्रोथ खुद रोकने वाला काम हो रहा है। तो मेरे हिसाब से अभी जो कल्चर है और अभी जिस हिसाब से we are progressing as a human being, it is becoming becoming a global community, right? We are connecting with all the people from the globe at the same time, at the instantly we can connect with them, we can make a human connection with them. A lot of things are happening, right? Because after mostly after the lockdown, so metaverse की rise के बाद वो connect और immersive हो जाएगा और, और ज़्यादा पर्सनल हो जाएगा। तो अभी जो मेन जो फोकस हो रहा है ग्लोबल कम्युनिटी डेवलपमेंट पे हो रहा है, ग्लोबल एक्सपीरियंसेस पे हो रहा है। तो ग्लोबली काम करने का सोचना चाहिए। तो आप india से रह के भी web3 प्रोजेक्ट पे काम कर सकते हो, उस पर जॉब कर सकते हो, web3 में इन्वेस्टमेंट कर सकते हो, crypto में इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। Indian Government की बात करते हैं तो Indian Government ने जैसे रिसेंटली टैक्सेशन लॉज इंट्रोड्यूस किए जो थोड़ा टाइट है, उसकी वजह से कई लोगों ने uh, जो इन्वेस्टमेंट किया था तो उन्होंने इन्वेस्टमेंट करना बंद भी कर लिया। कई लोग अभी सोच रहे हैं कि आगे जाके बैन ना हो जाए, ये सब हो जाए। और at the same time India की जो मेन स्ट्रीम मीडिया है वो भी कई बार नेगेटिव न्यूज़ चलाती है, like they are calling crypto as a Ponzi scheme और they are saying that crypto should be ban and all. So ये जो लोगों का Opinions है तो उनके Opinions के ऊपर एक्ट करना is not a good idea in my opinion, because all this different people have different opinions. और यहाँ पे ये काफ़ी ज़रूरी है कि आप कितना पढ़ के समझ पा रहे हो उसके बारे में, राइट? किसी ने बोल दिया कि crypto पॉन्जी स्कीम है, किसी ने बोल दिया crypto को बैन करना चाहिए, किसी ने बोल दिया ये अच्छा नहीं है, कुछ बोला है तो उसके बारे में I think it is very important कि आप उस पर थोड़ा सर्च करें, उसको समझें, और जितना समझोगे उतना पता चलेगा। पहले नज़र में तो जैसे इंटरनेट की भी बात करते थे तो जब इंटरनेट के बारे में आपको पता चला हुआ, जैसे पर्सनली जब मेरे को इंटरनेट के बारे में पता चला था, so I was In eleventh class that time I guess दो हज़ार छः सात की बात होगी। सो आई थॉट कि internet is like a platform where I can watch porn and a lot of my friends used to think like that only, like they had the same thinking. और you can also relate to that. I think दो जो लोग like nineties born है तो उनके लिए उस टाइम पे इंटरनेट का ऐसा ही डेफिनेशन था कि यार यहाँ पे पॉर्न देख सकते हैं, राइट। सो अभी वै, वैसे ही मान के चलो कि जनरल बंदा जिसको समझ में नहीं आ रहा वो crypto को वैसे ही नज़र से देख रहा है, crypto मतलब एक इलीगल चीज़ है, मनी लॉन्ड्रिंग हो गया, पॉन्जी स्कीम हो गया, बट उसको डीप में जाओगे तब समझ में आएगा क्या चीज़ है, right. So it is very important कि एजुकेशन लेवल पे आई थिंक अपने को काम करना चाहिए, समझने की कोशिश करनी चाहिए। जब समझोगे तब पता चलेगा कि क्या एक्सप्लोर कर सकते हो, क्या अपॉर्चुनिटीज़ हो सकती है, कहाँ पे इन्वेस्टमेंट हो सकता है, कैसे you know you can create your wealth, कैसे आप अपने लिए कुछ अच्छा जॉब सर्च कर सकते हो। अब अगर future की बात कर, करते हैं कि future में क्या होगा, india का क्या स्टांस रहेगा, आगे जाके रेगुलेशन आएगा कि नहीं आएगा, तो india का जो अभी जो प्लानिंग चल रहा है उस पर, उसके हिसाब से india की CBDC डेवलपमेंट पे उनका ज़्यादा फोकस है। india खुद की डिजिटल करेंसी लॉन्च कर रही है जिसकी पीछे की टेक्नोलॉजी ब्लॉकचेन है, और 2023 से उसके पायलट स्टार्ट हो जाएगी। अभी आज ही अनाउंसमेंट आया उसके अकॉर्डिंग, एफआईएस करके कंपनी है, so they are working with Indian government to build CBDC solution. And अभी चार uh, जो पब्लिक ओन बैंक है उनके साथ पायलट होगा, उसमें एक बैंक ऑफ बड़ौदा है, एक पंजाब नेशनल बैंक है और एक स्टेट बैंक ऑफ india है और एक और है। तो ये चारों बैंक मिलकर स्टार्टिंग में पायलट करेंगे। नेक्स्ट ईयर से पायलट चालू होगा मार्च से। तो india का जो फोकस है वो CBDC के रोल आउट पे होगा। तो 2023 से लेकर 2025 तक वो पूरा प्रोसेस चलेगा। फिर CBDC जब रोल आउट होगी तो सक्सेसफुल होती है या नहीं होती वो बात की बात है, बट अभी india का स्टांस ऐसा है कि CBDC को प्रमोट करना है और CBDC के लिए जो crypto कम्युनिटी थोड़ा नेगेटिव सोचती है, और वो बात सही भी है क्योंकि crypto की टेक्नोलॉजी को बोरो करके गवर्नमेंट अपना खुद का सॉल्यूशन बना रही है और they are trying to kill the decentralize economy and they are trying to kill the decentralize community and everything. So that is sort of threat to crypto currency. So वो गवर्नमेंट को भी रियलाइज हो ही गया था, तो इसलिए उन्होंने CBDC का रोड क्लियर करने के लिए मेरे हिसाब से ये टैक्सेशन लॉ जो है वो इंट्रोड्यूस किया, क्योंकि india बैन नहीं कर सकती मेरे हिसाब से crypto, क्योंकि crypto इंटरनेशनल लेवल पे काफ़ी ज़्यादा रिकॉग्नाइज है एंड india खुद को इंटरनेशनल लेवल पे अपने आप को अच्छा कंट्री और एक you know progressive country represent करना चाहता है। That always been our stance, specially stance of Mister Modi, and he wanted to represent India at a global stage. तो बैन तो कभी होने वाला नहीं है मेरे हिसाब से। रेगुलेशन की बात करते हैं तो रेगुलेशंस तब आएंगे जब यूएस में रेगुलेशन आएंगे और और कंट्रीज में रेगुलेशन आएंगे। तो यूएस में एक Crypto रेगुलेशन का बिल जो है ड्राफ्ट हुआ है, अगले साल काफ़ी टाइट रेगुलेशन यूएस में भी आ सकता है।
और उसके बाद कई और सारी कंट्री में आएगा। तो ये रेगुलेशन फेस है crypto का। दो तीन साल में जो मेजर इकोनॉमीज है वो रेगुलेट करेगी crypto को। दो तीन साल के अंदर most probably next bull cycle के आसपास या उसके बाद रेगुलेशंस वगैरह प्रॉपर आ जाएगा। रेगुलेशन के बाद ये होगा कि इन्वेस्टर प्रोटेक्शन बढ़ेगा और जो भी लिस्टिंग वगैरह है उसका फ्रेमवर्क बन सकता है, एजुकेशन पे काम होगा, अवेयरनेस बढ़ेगी। और जब रेगुलेशन आएगा तो india में जो बड़े ब्रोकिंग हाउसेस है जो स्टॉक की ट्रेडिंग की सर्विस प्रोवाइड करते हैं, मोतीलाल ओसवाल जैसी कंपनीज है, जेरोधा जैसा एप्लीकेशन है, ये सारे crypto में घुसेंगे। आगे जाके पेटीएम भी crypto लॉन्च करेगा। india के जो बड़े बैंक्स हैं वो सब crypto की कस्टडी लॉन्च करेंगे। जैसे यूएस में जो सारे मेजर बैंक्स हैं वो crypto की कस्टडी सर्विस प्रोवाइड करते हैं। अगर जैसे फॉर एग्जांपल जेपी मॉर्गन की बात करते हैं तो जेपी मॉर्गन के किसी बैंकिंग क्लाइंट को अगर crypto भी बाई करना है तो बैंक खुद वो सर्विस प्रोवाइड करती है। तो इस टाइप से आगे जाके future में एचडीएफसी खुद वो सर्विस प्रोवाइड कर सकती है अपने बैंक को, अपने क्लाइंट्स को। तो ये सब पॉसिबिलिटी आगे जाके ये सब होगा तो अडॉप्शन काफ़ी बड़ा बनेगा, बड़े प्लॉट्स प्लेयर्स मार्केट में आएंगे और जो चीज़ें होगी रेगुलेटेड वे में होगी तो लोगों का ट्रस्ट बढ़ेगा। इन्वेस्टर, कई लोगों के पास काफ़ी पैसा है जिन्होंने अभी तक इन्वेस्टमेंट नहीं किया, जो स्टॉक में इन्वेस्ट करते हैं वो आगे जाके crypto में इन्वेस्ट करेंगे और crypto में उस टाइम इन्वेस्टमेंट करेंगे तो वॉलेटिलिटी भी कम होगी और रेगुलेटेड इन्वायरमेंट होगा तो एक प्रोटेक्शन भी बढ़ जाएगा इन्वेस्टर का और सिक्योरिटी भी बढ़ जाएगी, रिस्क भी काफ़ी कम हो जाएगी। So ultimately this industry will grow and even if you talk about investing wise it will grow only. It's just a wait for two to three years. दो तीन साल के बाद I think regulation आएगा, उसके बाद india में काफ़ी बड़ा एक वेव आने वाला crypto का और that wave will be mature wave. Last year जो वेव आया था वो not that was sort of immature wave. अगली बार जो बड़ा वेव india में आएगा मोस्ट प्रोबेबली तीन साल के बाद या चार साल के बाद, तो लोग प्रॉपर एजुकेट होके इन्वेस्टमेंट करेंगे, उनको पता रहेगा वो किस में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, उनको प्रॉपर नॉलेज होगा, प्रॉपर अवेयरनेस होगी। तो ये काफ़ी ज़्यादा एक्साइटिंग है मेरे हिसाब से, future काफ़ी एक्साइटिंग है india में। अगर web3 इकोसिस्टम की बात करते हैं तो कई सारे स्टार्टअप है web3 प्रोडक्ट बना रहे हैं और अभी जो प्रॉमिसिंग स्टार्टअप है they are building for global audience, right? They are not only targeting India but they are targeting the whole world. तो वही web3 का विजन है, स्टार्टअप है उसके हिसाब से काम कर रहे हैं, क्योंकि web3 is all about building a global decentralized economy, building a global decentralized system, right? Where all people can connect with each other, will with all where all people can do transaction with each other, right? तो उस पर काम हो रहा है और उसके हिसाब से I think we are heading into a right direction and I believe the future for crypto and Web3 is very bright in India and just a matter of few years, couple of years. Uh, after that, I think we'll see a very uh, positive regulation in India, and at the same time, crypto will explode in India. I am very optimistic about the future of crypto in this country. So that are my thoughts on uh, the current state of crypto and how I think the future will be bright for uh, crypto in India. And these uh, thoughts are sort of my personal thoughts, and these are uh, based on my research in this industry, based on my experience in this industry. So I hope you like this input. I hope you like my thoughts and let me know your thoughts in the comment कि आप क्या सोचते हो इसके बारे में। एंड अगर आपको video पसंद आया हो तो video को लाइक करो, दोस्तों के साथ शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलो और बेल आइकन पर क्लिक करो ताकि future में और भी वीडियो के अपडेट आपको मिलते रहे। Thank you.